छोटा सा चैप्टर है हमारा, ये जल संसाधन, सिंचाई एवं नहरें, water resources, irrigation and canals. तो इसमें हम लोग देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण जो भी चीज़ें हैं उसको यहीं पे हम लोग देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले भारत में जल संसाधन के स्रोत, तो धरातलीय या पृष्ठीय जल है, धरातलीय या पृष्ठीय जल है जैसे नदी नालों का जल है, भूमिगत जल या भौम जल, पृथ्वी के नीचे जो जल है, वायुमंडलीय जल, भाई वायुमंडल में जो जल है बारिश वगैरह का, और महासागरीय जल। ठीक है, तो भारत में जल संसाधन के ये स्रोत हैं। मुझे नहीं लगता कि महासागरीय जल का प्रॉपर वे में भारत में इस्तेमाल हुआ है। पीने के लिए तो बिल्कुल इस्तेमाल नहीं हो सकता, लेकिन ज्वारीय ऊर्जा बनाने में भी हम काफ़ी पीछे हैं। खैर, ये सब चीज़ों के बारे में हम लोग अच्छे से चर्चा करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिंचित क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो यह है प्रथम स्थान। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई नलकूपों द्वारा होती है? तो उत्तर प्रदेश में। आधुनिक सिंचाई प्रणाली का जनक महान सिविल इंजीनियर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया को माना जाता है। इंजीनियर्स डे हम लोग मनाते हैं इन्हीं के बर्थडे के ऊपर में पंद्रह सितंबर को। तो आधुनिक सिंचाई प्रणाली का जनक महान सिविल इंजीनियर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया को माना जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से शीर्ष तीन तालाबों तालाब सिंचित राज्य क्रमशः कौन से हैं? तो तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश एवं मध्य प्रदेश है। भारत में नहर प्रणाली की संकल्पना किसने प्रस्तुत की थी? तो ये की थी दिनशा जे दस्तूर ने। भारत में सिंचाई के मुख्य साधन क्या है? तो कुआं व नलकूप हैं सिंचाई के मुख्य साधन। सरहिंद नहर किस नदी से निकलती है? ये निकलती है सतलज से। विश्व जल दिवस 22 मार्च तथा राष्ट्रीय जल दिवस 14 अप्रैल को मनाया जाता है। सर्वाधिक सिंचित क्षेत्रफल वाले पाँच राज्यों का सही क्रम क्या है? ये उत्तर प्रदेश है, राजस्थान है, पंजाब है, मध्य प्रदेश एवं आंध्र प्रदेश है। हरियाली योजना किससे संबंधित है? ये जल संभरण के विकास से संबंधित है। जल संभरण विकास के लाभ क्या हैं? पीने और सिंचाई के लिए जल की आपूर्ति, जैव विविधता में वृद्धि, जल भराव में कमी और मृदा की लवणता का ह्रास, कृषि उत्पादन और उत्पादकता उत्पादकता में वृद्धि, वनों के कटाव में कमी, जीवन स्तर में सुधार, रोजगार में वृद्धि। जल संसाधन के विकास के क्या क्या लाभ होंगे? तो पीने और सिंचाई के लिए जल की आपूर्ति होगी, जैव विविधता में वृद्धि होगी, जल भराव में कमी आएगी और मृदा की लवणता का ह्रास जो है वो कम होगा, कृषि उत्पादन और उत्पादकता में वृद्धि होगी, वनों के कटाव में कमी होगी, जीवन स्तर में सुधार होगा और रोजगार में वृद्धि होगी। तो यहाँ पर देखिए जल भराव में कमी और मृदा की लवणता का ह्रास भी होता है किसमें? जब जल का अच्छे से विकास होता है। तो भारत में सिंचाई का मुख्य स्रोत नलकूप है। इसके पश्चात सर्वाधिक सिंचाई नहरों द्वारा और तालाबों द्वारा की जाती है। तो पूरे भारत में जो है ना, देखिए जो नहर मुख्य स्रोत नहीं है, मुख्य स्रोत क्या है सिंचाई का? तो है नलकूप। ठीक है, नलकूप क्या होता है? हम लोग जैसे अपने लोकल लैंग्वेज बोर्डिंग नहीं बोलते हैं, वो हो, वो होता है नलकूप।
चलिए, इंदिरा गांधी नहर का निर्माण किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो ये हुआ था वर्ष उन्नीस में। इंदिरा गांधी नहर एक बहुत प्रमुख नहर है। फरक्का नहर की जलधारा की जलवहन क्षमता कितनी है? तो यह है चालीस हज़ार क्यूसेक। चालीस हज़ार क्यूसेक है फरक्का नहर की जलवहन क्षमता। इंदिरा गांधी नहर पहले किसी और के नाम से किसी और चीज़ के नाम से जाना जाता रहा होगा, लेकिन बाद में उसका नाम इंदिरा गांधी नहर पड़ा, क्योंकि उन्नीस सौ अंठावन काफ़ी अर्ली है, उसमें इसका निर्माण प्रारंभ हुआ था। विश्व की सबसे पुरानी व विकसित नहर व्यवस्था भारत में गंगा नहर है। गंगा, गंग नहर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था वर्ष 1927 में। अब देखिए, विश्व की सबसे पुरानी व विकसित नहर व्यवस्था भारत में गंग नहर है, गंगा नहर भी बोलते हैं इसको। तो ये बहुत खास बात है। गंगा नहर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो वर्ष 1927 में। सारण सिंचाई नहर किस नदी से निकाली गई है? तो गंडक नदी से। सारण सिंचाई नहर जो है वो गंडक नदी से निकाली गई है। भारत की सिंचाई परियोजनाओं के प्रकार हम लोग देख लेते हैं। तो इस सिंचाई परियोजना के अंतर्गत 2000 हेक्टेयर से कम क्षेत्र की सिंचाई होती है। इसके अंतर्गत कुआँ, नलकूप, डीजल पंप सेट, तालाब, ड्रिप सिंचाई, स्प्रिंकलर आदि शामिल किए जाते हैं। भारत में लगभग बासठ परसेंट सिंचाई आवश्यकताओं की पूर्ति लघु सिंचाई परियोजनाओं से होती है। देश में लघु सिंचाई के बढ़ते महत्व को देखते हुए वर्ष 2006 से संचालित लघु सिंचाई योजना को वर्ष 2010 में राष्ट्रीय लघु सूक्ष्म सिंचाई मिशन के रूप में परिवर्तित कर दिया गया है। मध्यम सिंचाई परियोजना को हम लोग देखें तो इस सिंचाई परियोजना के अंतर्गत 2000 से 10000 हेक्टेयर क्षेत्र की सिंचाई होती है। इसमें नहरी सिंचाई प्रमुख है क्योंकि छोटी नहरों को इस वर्ग में रखा जाता है। वृहद सिंचाई परियोजना को देखें हम लोग, इसमें इनसे एक हज़ार दस हज़ार हेक्टेयर से अधिक क्षेत्रों की सिंचाई होती है। इसके लिए बड़े बाँध बनाकर नहरें निकाली जाती है। सामान्यतः इससे बड़ी नहर एवं बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को शामिल किया जाता है। बड़ी व मध्यम परियोजनाओं से देश की अड़तीस प्रतिशत सिंचाई आवश्यकताएँ पूरी होती है। तो देखिए, यहाँ तक हमने देखा। अब इस चैप्टर में क्या खास है? इस चैप्टर में ये खास है कि ये जो आप जल संसाधन से संबंधित प्रश्न जो आता है उसमें आप मेंस आंसर राइटिंग में इस चैप्टर के बहुत सारे पॉइंट्स का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप देखिए इसमें कि लघु सिंचाई परियोजना, मध्यम सिंचाई परियोजना और वृहद सिंचाई परियोजना को शॉर्ट में लिख सकते हैं आंसर राइटिंग में, जब जल प्रबंधन से संबंधित क्वेश्चन का मामला आए बीपीएससी में। इसके बाद जल संभरण विकास के लाभ भी आप लिख सकते हैं, जो यही पॉइंट्स बहुत अच्छे पॉइंट्स इसमें दिए गए हैं।
और बाकी जो है आप भारत के जल संसाधन के स्रोत जो हैं वो वाला डायग्राम भी दे सकते हैं और उस डायग्राम में जो जिस चीज़ को इलेबोरेट कर, जिस चीज़ को ज़्यादा अच्छे तरीके से बताना है उसको वहाँ से आराम से बता सकते हैं। तो आंसर राइटिंग का बहुत सारा जो कंपोनेंट है आपको प्री की तैयारी में ही इकट्ठा करते चलना है। यहाँ इकट्ठा करते चलेंगे तो वहाँ मेहनत थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो चलिए अभी के लिए इतना ही, छोटा ही चैप्टर है तो क्या इसको लंबा खींचना, इसको लंबा नहीं खींचते हैं। आप लोगों को पसंद आए तो लाइक और शेयर कर सकते हैं। बाकी आंसर राइटिंग के लिए जो है वो मैं कुछ कुछ डाल रहा हूँ आंसर राइटिंग के लिए। मैक्सिमम लोग तो बाद में ही जुड़ेंगे, तो बेसिक चीज़ें मैं डालता रहता हूँ वहाँ पर। तो वो मेंबर्स के लिए है, मेंबर्स के लिए इसलिए है क्योंकि अभी आंसर राइटिंग तो ज़्यादा लोग करेंगे भी नहीं, और जो सामान्य सबके लिए, जो अगर किसी को कोई समस्या होगी तो मुझे बताइएगा, और सबके लिए मैं डालूंगा, वो कोई इशू नहीं है उसके लिए, है ना। चलिए अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।